वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। बाइलिंगुअल फॉर्मेट में उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर हम लोग जून मंथ का पूरा डिस्कस करेंगे। यहाँ पर वीडियो थोड़ा सा लेट हुआ है कुछ कारणों की वजह से, लेकिन आगे से वीडियो कुछ ऐसा लेट होगा नहीं। जून मंथ के सारे उत्तर प्रदेश करंट अफेयर हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। स्टडी फॉर सिविल सर्विस का कोई भी पेड ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं। इनके नंबर्स पर आप व्हाट्सएप मैसेज करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहला सेक्शन एग्रीमेंट सेक्शन है। एग्रीमेंट में आईआईटी कानपुर की सी थ्री आई लैब है, इसने तेलंगाना पुलिस के साथ समझौता किया है। तेलंगाना पुलिस की हेल्प करेगी ये C three I lab criminals को अरेस्ट करने के लिए जो साइबर क्राइम्स में संलिप्त रहते हैं। साइबर क्रिमिनल्स को पकड़ने के लिए यहाँ पर आईआईटी कानपुर की सी थ्री आई लैब सहयोग करेगी किसको? तेलंगाना की पुलिस को। अपॉइंटमेंट सेक्शन में देख लेते हैं। अपॉइंटमेंट सबसे पहले आईपीएस श्री विजय कुमार का। विजय कुमार बन गए हैं नए एक्टिंग डीजीपी और यूपी के। यूपी में इस समय कोई परमानेंट डीजीपी नहीं है। एक्टिंग डीजीपी यानी कि कार्यवाहक डीजीपी बने हैं आईपीएस विजय कुमार। अवार्ड्स और ऑनर्स देखेंगे। गांधी शांति पुरस्कार ये गीता प्रेस गोरखपुर को मिला है, बहुत चर्चा में रहा था। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की तरफ से पुरस्कार दिया गया है। गीता प्रेस गोरखपुर को अहिंसक समाज, सामाजिक गांधीवादी आदर्शों के माध्यम से आर्थिक राजनीतिक क्षेत्र में परिवर्तन लाने के लिए उत्कृष्ट काम करने के लिए ये पुरस्कार दिया गया गीता प्रेस गोरखपुर को। तो गीता प्रेस गोरखपुर को गांधी शांति पुरस्कार ही 2021 वर्ष का मिला है, 2023 में ध्यान रखना है। आगे अवार्ड है गोपाल दास नीरज स्मृति पुरस्कार। ये उत्तर प्रदेश के भाषा संस्थान के द्वारा दिया जाता है। इससे कवि और कवियत्रियों को सम्मानित किया जाता है। लखनऊ के व्यंग्यकार कवि पंकज प्रसून को मिला है, लखनऊ की युवा कवित्री अनिशा सिंह को, प्रयागराज के डॉक्टर प्रभांशु कुमार को, फिरोजाबाद के कृष्ण कुमार कनक को और बहराइच के वेद मित्र शुक्ला को ये अवार्ड मिला। 2018 से ये अवार्ड शुरू किया गया था चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा। इसमें जो हर साल जो बडिंग कह सकते हैं पोएट्स होते हैं उनको अवार्ड दिया जाता है, पोएट और पोएटेस को। यूथ को लैब का आयोजन हुआ था, नेशनल इनोवेशन डायलॉग का आयोजन हुआ था। इसमें दो विजेता स्टार्टअप्स उत्तर प्रदेश से हैं। कौन कौन से स्टार्टअप हैं? एक स्टार्टअप है डिजी स्वास्थ्य और एक है नटी विलेज। नटी विलेज के संस्थापक अमन कुमार हैं, इनका स्टार्टअप काम करता है उत्तर प्रदेश में। मूंगफली में जैविक मूल्य श्रृंखला बनाने के लिए फार्म प्रबंधन करते हैं ये नटी विलेज के जो संस्थापक है अमन कुमार। डिजी स्वास्थ्य नामक स्टार्टअप जो है इसका उद्देश्य है लाइफ यानी कि लाइफस्टाइल फॉर इन्वायरमेंट शैली को प्रमोट करना। तो ये दो जो स्टार्टअप्स हैं इनका नाम ध्यान रखिएगा जो उत्तर प्रदेश से इसमें विनर हुए हैं, एक नटी विलेज और एक डिजी स्वास्थ्य। ऑबिचुरीज में देखेंगे हम लोग। ऑबिचुरी यहाँ पर हुई है हरिद्वार दुबे की, ये सीनियर लीडर थे बीजेपी के, राज्यसभा के एमपी थे, ये नहीं रहे, चौहत्तर वर्ष की आयु में निधन हुए, बलिया से थे। अब आ जाते हैं स्कीम्स, कैंपेन्स और जो भी प्रोग्राम्स, इनिशिएटिव्स होते हैं उत्तर प्रदेश के। मुख्यमंत्री सूक्ष्म उद्यमी दुर्घटना बीमा योजना 28 जून से स्कीम लागू कर दी गई। मुख्यमंत्री सूक्ष्म उद्यमी दुर्घटना बीमा योजना, नाम से पता चल रहा है जो माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स हैं उनकी उनका मतलब एक्सीडेंटल इंश्योरेंस किया जाएगा, उनको दुर्घटना बीमा का लाभ दिया जाएगा। अठारह से साठ वर्ष की आयु के उद्यमी इसके पात्र हो सकते हैं और इसमें पाँच लाख रुपए तक का यहाँ पर आ, कह सकते हैं इंश्योरेंस मिलेगा डेथ और डिसेबिलिटी के केस में। उत्तर प्रदेश की नई टाउनशिप पॉलिसी अप्रूव कर दी गई है। इसकी डिटेल्स तो मेंस के लिए जरूरी होंगी, प्रीलिम्स के लिए ध्यान रखना है। कब आई थी? जून में अप्रूव हुई है, अट्ठाईस जून दो हज़ार तेईस को। उत्तर प्रदेश की नई स्टार्टअप, माफ कीजिएगा, टाउनशिप नीति शुरू की गई है।
New township establishment policy of Uttar Pradesh has been launched in June 28, 2023। Uttar Pradesh Mathrubhumi scheme चर्चा में है लगातार और ये कोई नई स्कीम नहीं है, इसके बारे में लेखपाल पेपर में भी आया था। तो 2 जून 2023 को मुख्यमंत्री जी ने पंचायत राज विभाग का प्रस्तावित ये मातृभूमि योजना का शुभारंभ कर दिया। इस योजना के तहत 60% धन व्यक्ति को वहन करना होगा, 40% धन और भूमि का जुगाड़ सरकार करेगी। इसके तहत क्या कर सकते हैं आप, मान लीजिए आपका कोई पैतृक गाँव है, ठीक है, वहाँ की पंचायत में आप कोई जो है बैठका बनवा सकते हैं, कोई कमरा बनवा सकते हैं, बारात घर बनवा सकते हैं, कोई नल लगवा सकते हैं, टंकी बनवा सकते हैं, ठीक है, बैठने की बेंचें बनवा सकते हैं, अपने पूर्वजों का नाम उसको दे सकते हैं। लैंड और 40% ग्रांट सरकार देगी, 60% धन आपको खर्च करना पड़ेगा। तो इसी का नाम है मातृभूमि स्कीम कि आप अपने मातृभूमि के लिए कुछ मेमोरेबल करना चाहते हैं, ठीक है। नंद बाबा मिल्क मिशन ही चर्चा में है और उत्तर प्रदेश मेंस में आपको पता है मिल्क वगैरह का प्रोडक्शन भी उसे एसोसिएटेड न्यूज़ पूछी जा सकती है मेंस में, मतलब मेंस में सिलेबस में है और G S five six syllabus में मिल्क वाला फैक्टर। तो ये जो है लाइव स्टॉक डेवलपमेंट की स्कीम है नंद बाबा मिल्क मिशन। इसका ऑब्जेक्टिव है उत्तर प्रदेश में फार्मर्स की इनकम को इंक्रीज करना, मिल्क प्रोड्यूसिंग फार्मर्स को प्रमोट करना, सेल को बढ़ाना मिल्क की, और कुल मिलाकर उत्तर प्रदेश चूंकि ऑलरेडी एक मिल्क सफिशिएंट स्टेट है, मतलब उत्तर प्रदेश में दुग्ध उत्पादन में सेकंड पर है राजस्थान के बाद। उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ये भी क्लेम करती है कि उत्तर प्रदेश फर्स्ट है in terms of milk production, अपने बजट में उन्होंने लेटेस्ट बजट में कहा था, ठीक है। तो 1000 करोड़ रुपए की योजना के साथ इसको लॉन्च किया गया है नंद बाबा दुग्ध मिशन को। उन्नत नस्ल की स्वदेशी गायों की खरीद में सरकार अनुदान देगी। उन्नत नस्ल की आ, मतलब अगर कोई इंडिजिनस काऊ खरीदना चाहता है तो उसके लिए ग्रांट सरकार की तरफ से मिलेगा। पशु आहार बनाने वाले को भी यहाँ पर ग्रांट मिलेगा, अनुदान मिलेगा, जो पशु आहार का सृजन करते हैं। एक ग्रीन फील्ड हाईवे अप्रूव हुआ है, अलीगढ़ से पलवल तक ही बनेगा, ठीक है, अलीगढ़ से पलवल तक का ये हाईवे होगा। ये सड़सठ किलोमीटर लंबा होगा और ये ग्रीन फील्ड हाईवे होगा। इससे अलीगढ़ को हरियाणा और एनसीआर से जोड़ने का काम किया जाएगा कुल मिलाकर के। इसको अभी अप्रूवल मिला है, अभी ये बना नहीं, ध्यान रखिएगा। Legal aid defence counselling system यानी कि कानूनी सहायता रक्षा परामर्श प्रणाली उत्तर प्रदेश सरकार ने लागू की है। इसका उद्देश्य है कि उत्तर प्रदेश के जिले और मुख्यालयों में इसको संचालित किया जाए। मुख्य उद्देश्य कानूनी सहायता प्रदान करना जो आपराधिक मामलों में फंसे हुए हैं और जो जरूरतमंद है उनको मुफ्त कानूनी सलाह प्रदान करना है। शक्ति दीदी अभियान ये चलाया गया था, कुल मिलाकर मतलब महिला सशक्तिकरण का अभियान है, अवेयरनेस क्रिएट करने का कैंपेन है। गौतम बुद्ध नगर की जो पुलिस कमिश्नर लक्ष्मी सिंह, उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर बनी थी, आपको अगर याद हो तो इन्होंने जो इसको चलाया था शक्ति दीदी कैंपेन। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है 2025-26 तक अभी जारी रहेगी, तो उसके लिए क्या किया गया, उत्तर प्रदेश में पंचायत स्तर पर कुल 18 फसलों को इसमें बीमित किया जाएगा, ठीक है। 10 खरीफ की, 8 रबी की फसल इसमें शामिल है, इनको प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत शामिल किया जाएगा उत्तर प्रदेश में। आगे है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रियल पॉलिसी, फार्मास्यूटिकल उद्योग नीति भी जारी कर दी गई है। इसका उद्देश्य है वही चिकित्सा उपकरण उद्योग का संवर्धन करना, अनुसंधान विकास का संवर्धन करना, उत्तर प्रदेश के नागरिकों के लिए सस्ती दवा तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए प्रयास करना। उत्तर प्रदेश की नई फार्मास्यूटिकल पॉलिसी आ चुकी है 2023 की, ये 5 सालों तक लागू रहेगी। फार्मास्यूटिकल नीति में एक चीज़ और मेंशन करी गई है कि नॉर्थ इंडिया का पहला और उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेडिकल डिवाइस पार्क कहाँ पे बनने वाला है, गौतम बुद्ध नगर में, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा।
जी ट्वेंटी डेवलपमेंट मिनिस्टर्स की मीटिंग ये हुई थी 11 से 13 जून के बीच सुब्रमण्यम जयशंकर की अध्यक्षता में वाराणसी में। जी ट्वेंटी डेवलपमेंट मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई थी वाराणसी में और इसमें दो मुख्य सत्र हुए थे। एक बहुपक्षवाद पर आधारित हुआ था, यानी कि मल्टीलेटरलिज्म पर, जिस पर भारत की विदेश नीति भी काफ़ी फोकस करती है, और दूसरा यहाँ पर विषय था ग्रीन डेवलपमेंट और लाइफ, यानी लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट अप्रोच के बारे में। तो ये ध्यान रखिएगा, ये डेवलपमेंट मिनिस्टर्स की मीट कहाँ पर हुई? वाराणसी में। जून 2023 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने पहली टिकट का अनावरण किया था लखनऊ में। विश्व की सबसे तेज मोटर बाइक रेस जो होने जा रही है मोटो जीपी 2023, उसके पहले टिकट को यहाँ पे दर्शाया था। इस मोटर बाइक रेस का आयोजन कहाँ पर होगा? लखनऊ में होगा नहीं, ध्यान रखिएगा। इसका आयोजन होगा ग्रेटर नोएडा स्थित बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट में 22 से 24 सितंबर 2023 को। तो जब भी रेस होगी उसके बारे में बताएंगे, लेकिन टिकट वगैरह दिखाया गया तो हमने इसको आपको बता दिया एडवांस में। नंबर वन शतरंज खिलाड़ी अंडर सेवन कैटेगरी में ये बन गई थी अनुप्रिया यादव, जो कि मतलब चेस प्लेयर हैं, और ये अंडर सेवन में रैंक वन पर आ गई थी चेस फेडरेशन की रैंकिंग में। ये हैं अनुप्रिया यादव, ये प्रयागराज से हैं। खेल साथी ऐप ये शुरू किया गया है। खेल साथी के माध्यम से खिलाड़ियों को विभिन्न जानकारी और जो स्कीम्स उत्तर प्रदेश सरकार चला रही है उनके कल्याण के लिए, उनके बारे में जानकारी मिलेगी। ठीक है, तो खेल साथी ऐप ये जारी किया गया उत्तर प्रदेश में। रैंक्स रिपोर्ट्स इंडेक्स में देखेंगे हम लोग, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का होता है, जब मिनिस्ट्री ऑफ मतलब एचआरडी जब होता था ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, तब उसने शुरू की थी ये रैंकिंग। तो ज़्यादातर केसेस में क्या होता है कि आईआईटी मद्रास टॉप कर जाता है, तो इस बार भी उसी ने टॉप करा है, लेकिन हमको यहाँ पर सिर्फ उत्तर प्रदेश के इंस्टीट्यूट के बारे में बात करनी है। समग्र सूचकांक में उत्तर प्रदेश में टॉप फाइव में आया था ये भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर, आईआईटी कानपुर फिफ्थ में आया था ओवरऑल सभी इंस्टीट्यूशन की कैटेगरी में। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बीएचयू आया था इलेवंथ पर और उन्नीसवें पर आया था एएमयू अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। उत्तर प्रदेश के शीर्ष मेडिकल संस्थानों की टॉप टेन में आया था संजय गांधी स्नातकोत्तर आयुर्विज्ञान संस्थान लखनऊ में, ये सेवन्थ पर। फिर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी इसमें भी एट्थ पर, और King George medical university Lucknow ये ट्वेल्थ पर। आगे हम लोग बढ़ते हैं, एमसीक्यू सेक्शन आ चुका है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है आपको बताना है। उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास प्राधिकरण यूपीसीडा ने 7 जून को लखनऊ में UP warehousing and logistics summit का आयोजन किया था। UP warehousing and logistics summit का आयोजन किया था, ये सही है। 800 एकड़ का एक मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स हब जो है ये दादरी एरिया में गौतम बुद्ध नगर में क्रिएट किया जाएगा, जो कि लैंड, वाटर और एयर ट्रांसपोर्टेशन को इंटीग्रेट करेगा। जैसे सूरत का रेलवे स्टेशन बनेगा अत्याधुनिक मल्टी मॉडल, जो रेल, वायु और लैंड ट्रांसपोर्ट को एकीकृत वहाँ पे करेगा, ऐसा ही यहाँ पर बनने जा रहा है मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स हब। तो ये दोनों कथन यहाँ पे सही है, आंसर सही हो जाएगा C, one and two both correct. आपको अगर याद हो बजट 2021 में अनाउंस किया गया था उत्तर प्रदेश के बजट 2021 में कि करीब 17 सिटीज़ को हम बनाएंगे सेफ सिटीज़। सेफ सिटी सबसे पहला उत्तर प्रदेश का लखनऊ डेवलप किया गया था, तो 18 जिलों को सेफ सिटीज़ बनाया जाएगा, उसमें कौन से शामिल नहीं है? तो बाराबंकी उन सेफ सिटीज़ में शामिल नहीं है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। जितनों को बनाया जाएगा पहले चरण में उनके नाम लिखे हैं। वैसे तो उत्तर प्रदेश में सारी सिटीज़ को सेफ सिटीज़ बनाए जाने का लक्ष्य है लॉन्ग टर्म में। सेफ सिटीज़ का आशय वही है, सर्विलांस थोड़ा मजबूत करेंगे, पेट्रोलिंग मजबूत करेंगे और सीसीटीवी वगैरह मजबूत करेंगे। उत्तर प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व में तेंदुओं की संख्या में वृद्धि दर्ज की गई है? तो पीलीभीत टाइगर रिजर्व में तेंदुओं की संख्या में वृद्धि दर्ज की गई है, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कहाँ पर देश का पहला कैनाइन सेंटर बनाया जाएगा? कैनाइन सेंटर बनाया जाएगा इंडियन वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट में, जो कि इज्जत नगर रायबरेली में है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए।
ए सही है, इज्जत नगर बरेली। तो कैनाइन सेंटर का आशय है कुत्तों के व्यवहार उनसे संबंधित बीमारियों का अध्ययन यहाँ पे किया जाएगा। कैनाइन का प्रयोग यहाँ पर कुत्तों के लिए है। इसके बाद उत्तर प्रदेश के पहले रेल हेरिटेज पार्क और रेल कोच रेस्टोरेंट की स्थापना कहाँ पे होगी? वाराणसी में नहीं होगी। रेल कोच सुनते ही वाराणसी नहीं लगा दीजिएगा। इसकी स्थापना कहाँ पर होगी? इसकी स्थापना होगी आगरा में, ऑप्शन नंबर डी आगरा में। अगला प्रश्न, जून 2023 में उत्तर प्रदेश के किस आईआईटी ने क्लाउड सीडिंग के माध्यम से बारिश कराई थी? आर्टिफिशियल रेन की टेस्टिंग की थी आईआईटी कानपुर में 5000 फीट ऊपर और सक्सेसफुली बारिश यहाँ पे इंड्यूस की थी क्लाउड्स में से। तो इसका आंसर हो जाएगा आईआईटी कानपुर। आईआईटी कानपुर इस प्रोजेक्ट पर 2017 से काम कर रहा है। कोरोना कारण थोड़ा सा डिले हुआ, लेकिन क्लाउड सीडिंग जो है परफॉर्म की फाइनली आईआईटी कानपुर ने 2023 में जून में। इसके बाद है कि जून 2023 में उत्तर प्रदेश के पहले पंजीकृत वाहन स्क्रैपिंग सेंटर की शुरुआत कहाँ पे की गई है? तो first registered vehicle scraping centre Uttar Pradesh का खुला है आगरा में। ठीक है, आगरा में वाहन स्क्रैपिंग सेंटर खुला है। इसमें पहले डॉक्यूमेंट्स की जांच की जाती है, फिर आपके वाहन को काट करके उसको अलग अलग कर दिया जाता है। इसी को स्क्रैपिंग बोलते हैं। एक साल में छाछठ हज़ार वाहन काटने का लक्ष्य इस पर रखा गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने पिछले वर्षों में कितने ट्रैफिक चालानों को निरस्त कर दिया है? 2017 से लेकर 21 तक के सभी चालानों को यहाँ पर निरस्त कर दिया। टोटल पाँच वर्ष के चालानों को। कुल मिलाकर उद्देश्य ये था कि जो पाँच साल पुराने चालान है मुकदमेबाजी उनसे बची जा सके, क्योंकि चालान की मुकदमेबाजी काफ़ी लंबी चलती है, काफ़ी मतलब टीडीएस प्रोसेस होती है। लोग चालान अपना भरते नहीं, मुकदमेबाजी में आ जाते हैं, फिर सरकार का भी काफ़ी रिसोर्स लॉस होता है। जैसे जो लोग ढीठ टाइप के थे उनका तो काफ़ी फ़ायदा हो गया, दो तीन हज़ार चार हज़ार का चालान उनका बच गया, लेकिन जो लोग पे कर दिए थे वो बहुत दुखी हैं इस फैसले से। जून 2023 में उत्तर प्रदेश की पहली रोड एम्बुलेंस को हरी झंडी दिखा करके कहाँ शुरू किया गया? रोड एम्बुलेंस शुरू की गई मेरठ में। और एम्बुलेंस शब्द सुन के नहीं समझिएगा कि रोड पर कोई एम्बुलेंस चलेगी वो आ, मतलब हताहत लोगों को हेल्प करेगी, ऐसा कुछ नहीं। एक्सीडेंट से कोई लेना देना नहीं है। जो पॉट होल्स यानी कि जो खड्डे हो जाते हैं बारिश में या फिर किसी भी कारण से खड्डे हो जाते हैं तो उनको रिपेयर करने का काम करेगी। एक मोबाइल ऐप भी जारी किया जाएगा जिसके माध्यम से सड़क में हुए गड्ढे को आप रिपोर्ट कर सकते हैं, एम्बुलेंस आएगी उस गड्ढे को भरेगी। यही है आपकी road ambulance, option number C. NCR की तर्ज पर उत्तर प्रदेश एक स्टेट कैपिटल रीजन भी बनाने वाली आपको पता होगा, बहुत दिन से चर्चा में है चीज़ें। तो इसमें आठ जिलों को शामिल करेंगे। तो इसमें कुल मिलाकर है कि लखनऊ के अलावा कितने जिलों को शामिल करेंगे तब इसका आंसर सात हो जाएगा। कुल मिलाकर स्टेट कैपिटल रीजन में आठ जिले शामिल करेंगे और लखनऊ के अलावा बचे सात। कौन कौन से शामिल किए जाने की बात की जा रही है? कानपुर, कानपुर नगर, उन्नाव, रायबरेली, बाराबंकी, सीतापुर, हरदोई। तो स्टेट कैपिटल रीजन उत्तर प्रदेश का बनेगा लखनऊ और सात जिलों को मिलाकर के। उत्तर प्रदेश सरकार ने स्वदेश दर्शन स्कीम 2.0 के तहत किस धार्मिक स्थल को बड़े पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित करने की योजना बनाई है? नैमिषारण्य को और गोला गोकर्णनाथ दोनों को एक बड़े टूरिज्म कह सकते हैं सेंटर के रूप में डेवलप किया जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। नैमिषारण्य, गोला गोकर्णनाथ को एक बड़े पर्यटन स्थल के रूप में डेवलप किया जाएगा। इसमें बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है। इसमें कह रहे हैं कि Gomti hatchery fish seed production centre जो है इसको first state of art hatchery के रूप में लखनऊ में डेवलप किया जाएगा प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत। ये सही है। सेकंड स्टेटमेंट है कि सात हैचरीज को यहाँ पे डेवलप किया जाएगा state of art training cum demonstration centre के रूप में। ये स्टेटमेंट रॉन्ग है क्योंकि यहाँ पर संख्या गलत दी है। पांच हैचरीज को डेवलप किया जाएगा ट्रेनिंग कम डिमॉन्स्ट्रेशन सेंटर के रूप में। तो सेकंड वाला इनकरेक्ट है, फर्स्ट वाला करेक्ट है।
जून 2023 में उत्तर प्रदेश के कितने उत्पादों को चेन्नई स्थित गो मतलब ये भौगोलिक संकेतक रजिस्ट्री जो है जीआई रजिस्ट्री में शामिल रजिस्टर किया गया है। तो कितने उत्पादों को इसमें शामिल किया गया है? सात उत्पादों को कुल मिलाकर जून में ही शामिल कर लिया गया। उत्तर प्रदेश के सात उत्पाद कौन कौन से हैं, ये बहुत जरूरी है, आगे तक पूछा जाता रहेगा। अमरोहा के ढोलक को, अमरोहा में जो ढोलक बनती है, महोबा के गौरा पत्थर हस्तशिल्प को, ठीक है, गौरा पत्थर हस्तशिल्प, मैनपुरी की तर, तारकशी को, संभल के हॉर्न क्राफ्ट को, यानी जो सींगों से जो बनाए जाते हैं शिल्प, बागपत की होम फर्निशिंग को, घरेलू साज सज्जा को, बाराबंकी के हथकरघा उत्पाद को, कालपी के हस्तनिर्मित कागज को। तो इस तरीके से उत्तर प्रदेश के पास बावन जीआई टैग हो गए हैं और सर्वाधिक जीआई टैग के मामले में दूसरे नंबर पर आ चुका है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। उपन्यास अजय टू योगी आदित्यनाथ जी के बारे में बताना है। ये ग्राफिक नॉवल है, इसको लेखक शांतनु गुप्ता ने लिखा है। इसको लॉन्च किया गया था पाँच जून को। इस पुस्तक का लॉन्च इक्यावन से अधिक स्कूलों में पाँच हज़ार से अधिक बच्चों की उपस्थिति में किया गया और ये रिकॉर्ड बना एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में ये नाम दर्ज किया गया सर्वाधिक बच्चों की उपस्थिति में किसी नॉवल को लॉन्च होने का। आंसर हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, C. 2023 में ट्रांसजेंडर्स के लिए उत्तर भारत का पहला स्वास्थ्य क्लिनिक सबरंग, ये कहाँ पे खोला गया है? सबरंग को खोला गया है उत्तर प्रदेश के कैपिटल में, लखनऊ में। ऑप्शन नंबर बी लखनऊ में। आगे है मई 2023 में केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मंडाविया ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के लिए एक अत्याधुनिक राष्ट्रीय प्रशिक्षण केंद्र का शुभारंभ किया है? तो राष्ट्रीय प्रशिक्षण केंद्र का शुभारंभ किया गया है गाजियाबाद में, option number C Ghaziabad. Bharat सरकार का ऑनलाइन खरीद platform e government e market place कब से कब तक उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों में क्रेता विक्रेता कार्यशाला का आयोजन कर रहा है? क्रेता विक्रेता कार्यशाला का आयोजन किया गया था उत्तर प्रदेश में बारह जून से लेकर इकतीस अगस्त दो हज़ार मतलब तेईस तक ये चलता रहेगा, ठीक है। जीएम पोर्टल से काफ़ी खरीद उत्तर प्रदेश करता है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक में उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय प्रयागराज का नाम परिवर्तित कर करके किस महान व्यक्ति के नाम पर रखा गया है? उत्तर प्रदेश नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी जो प्रयागराज में अभी हाल में मतलब एक दो वर्षों में इसका उद्घाटन किया गया था, इसका नाम होगा doctor Rajendra Prasad national law university, option number A, doctor Rajendra Prasad के नाम पर इस यूनिवर्सिटी का नाम रखा जाएगा। ऐसे ही कुशीनगर जिले में महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए कहा गया। चित्रकूट के जगत गुरु रामभद्राचार्य दिव्यांग विश्वविद्यालय को अब राजकीय विश्वविद्यालय का दर्जा मिल चुका है, ये डीम्ड नहीं है, अब ये स्टेट यूनिवर्सिटी है। मेरठ में राज्य खेल विश्वविद्यालय को मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय का नाम दिया जाएगा। व्यापारी कल्याण दिवस के रूप में मनाया जाएगा उनतीस जून को उत्तर प्रदेश में, ये बड़ा जरूरी है। ठीक है, ट्रेडर्स वेलफेयर डे के रूप में मनाया जाएगा व्यापारी कल्याण दिवस। जो इस बार वन महोत्सव होगा उत्तर प्रदेश में, उसमें पैंतीस करोड़ पौधे लगाए जाने का लक्ष्य रखा, लक्ष्य रखा गया है। बाकी पावर ऑफ अटर्नी वाला तो आपने पढ़ी लिखा, पढ़ी लिया होगा, जो लोग रियल एस्टेट में ज़्यादा मतलब रखते हैं इंटरेस्ट उनके लिए है, वैसे एग्जाम में नहीं आने लायक है। पहले होता था कि मुख्तारनामा जो है पावर ऑफ अटर्नी किसी के भी नाम हो जाती थी, लेकिन अब ब्लड रिलेशन में ही होगी, ठीक है। एकीकृत बागवानी विकास मिशन योजना के अंतर्गत किस जिले में Indo Israel centre of excellence for fruit की स्थापना की जाएगी? Centre of excellence for fruit बनेगा कौशाम्बी में। कौशाम्बी का एक जिला एक उत्पाद क्या है, जल्दी से आप कमेंट करके बताइए। कौशाम्बी का ओडीओपी क्या है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। इसके बाद उत्तर प्रदेश में अत्याधुनिक इंटीग्रेटेड शुगर कॉम्प्लेक्स की स्थापना कहाँ पे की जाएगी? इंटीग्रेटेड शुगर कॉम्प्लेक्स की स्थापना की जाएगी मथुरा में, ऑप्शन नंबर ए मथुरा में।
उत्तर प्रदेश का पहला सोलर सिटी कौन सा बनेगा? ठीक है, उत्तर प्रदेश की सोलर पॉलिसी में एक सोलर सिटी के रूप में स्थापित करने की बात कही गई है अयोध्या को। अयोध्या ये प्रोजेक्ट करीब पाँच वर्ष में कंप्लीट करेगा और उत्तर प्रदेश का पहला सोलर सिटी बन के दिखाएगा। ऑप्शन नंबर ए। 2023 में भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी और नेपाली प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड ने भारत नेपाल सीमा पर उत्तर प्रदेश के पहले लैंड पोर्ट का वर्चुअल माध्यम से उद्घाटन किया। एक इस ज़िले में वैसे पड़ रहा है, ये बहराइच पड़ रहा है, ऑप्शन नंबर ए। उत्तर प्रदेश का पहला ये लैंड पोर्ट है, option number A. Uttar Pradesh lifestyle day जो है किस दिन को अब मनाया करेगा? लाइफस्टाइल डे जो है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, जो वैश्विक पर्यावरण दिवस होता है पाँच जून को, उसको अब लाइफस्टाइल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। तो उत्तर प्रदेश में पर्यावरण दिवस अब किस नाम से मनाया जाएगा? जीवन शैली दिवस या फिर लाइफस्टाइल डे? प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत सर्वाधिक ऋण स्वीकृत करने के मामले में प्रथम राज्य कौन सा है? इसमें भी नो डाउट इसका answer Uttar Pradesh, option number D. जनसंख्या यहाँ पर ज़्यादा है, ज़्यादातर बेनिफिशियरी की अगर बात करेंगे किसी भी स्कीम में, और अगर वो मतलब अभी हाल की स्कीम है तो आप निस्संदेह उत्तर प्रदेश उसमें चूज कर सकते हैं। In how many years will Uttar Pradesh become the hub of green energy? Green energy का हब उत्तर प्रदेश अगले पाँच वर्षों में बन सकता है, ये यहाँ पे लक्ष्य रखा गया, ऑप्शन नंबर बी। इसमें बुंदेलखंड में ग्रीन एनर्जी का सेंटर बनाने का विशेष लक्ष्य रखा गया है। वर्ष 2025 में महाकुंभ 2025 को यादगार बनाने के लिए डिजिटल कुंभ म्यूजियम का उद्घाटन किया जाएगा। डिजिटल कुंभ म्यूजियम जो है सृजित किया जाएगा। इसके बाद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने वेद विज्ञान केंद्र की स्थापना करने के लिए कहा है। सीतापुर जिले के नैमिषारण्य में एक वेद विज्ञान केंद्र स्थापित किया जाएगा। तो ये दोनों स्टेटमेंट तो करेक्ट हो रहे हैं। इसके बाद एक उत्तर प्रदेश में बढ़ते यातायात को देखते हुए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की मदद से एक सुपर स्टेट हाईवे का निर्माण किया जाना प्रस्तावित है। तो ये बड़ा इनिशियल स्टेज में है, लेकिन एक सुपर स्टेट हाईवे भी बनने, बन सकता है आगे चल करके उत्तर प्रदेश में। तो हमारा आंसर हो जाएगा सी। तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, one two and three, C यहाँ पे सही है। मार्च 2023 में उत्तर प्रदेश को अपना पहला आतंकवाद रोधी दस्ता यानी एटीएस के लिए भारत की पहली महिला एलीट कमांडो यूनिट प्राप्त हुई है। उत्तर प्रदेश को विमेन एलीट कमांडो यूनिट अपने एटीएस के लिए प्राप्त हुई थी। पहली बार किसी राज्य को मतलब ऐसी विमेन एलीट कमांडो यूनिट मिली थी। First forensic institute of state Uttar Pradesh state institute of forensic sciences, ये सरोजनी नगर लखनऊ में सेटअप तो बहुत दिन पहले हो गया था, लेकिन इसमें कोर्सेज शुरू करने की बात कही जा रही है। तो हमारा आंसर हो जाएगा C, one and two both correct, C. अंतिम प्रश्न, महिलाओं को स्वरोजगार देने के उद्देश्य से राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के अंतर्गत प्रदेश के सभी नगर निगमों में एक कैफे की शुरुआत की गई है, जहां सस्ता नाश्ता खाना महिलाओं के लिए उपलब्ध होगा। इसको क्या कहा जाएगा? इसको कहा जाएगा Didi cafe. Option number B, Didi cafe, option number B.